हलो दोस्तो मुन्नी बार्वी के घर में आपका स्वागत है चलो देखते हैं आज क्या होता है मुन्नी की मम्मी मुन्नी की मम्मी जल्दी आओ हमें जल्दी से जाना है वक्त हो रहा है जल्दी खेतों में चलो माजी के लिए खाना लेकर जाना है जल्दी करो हाँ जी आ रही हूँ जी अभी आती हूँ मैंने टिफिन विफिन बांद लिया है टिफिन उठा कर चलो मैं टिफिन ले लेती हूँ बन गया है टिफिन भी ले लिया है चलो चलती हूँ अज तो बड़ा मज़ा आएगा हाँ जी मैं तैयार हूँ टिफिन भी ले लिया है चलो जल्दी से चलते हैं हाँ मुनी की ममी जल्दी से आजो बैट जाओ चलो तब ही वहाँ से शुन्नी भी आने लगती है पपाजी पपाजी में भी आऊंगी पपाजी मुझे भी आना है पपाजी मुझे भी लेगा ये ना फ्लीट पपाजी मैं भी केटों में आऊंगी फ्लीट पपाजी हाँ आजाओ बेटा तुम भी आजाओ हम सब मिलकर खेट में चलेंगे नानीमा को टिफिन देने हाँ आजाओ बेटा तुम भी आजाओ हम मिलकर चलेंगे नानी मा को टिफिन देने जल्दी जल्दी बैठ जाओ हाँ आजाओ बेटा तुम भी चलो हम सब मिलकर नानी मा के पास चलते हैं चलो बेटा अब बहुत सुपह हो गई है अब सूरज भी निकलने वाला है जल्दी चलो अजी वाँ मम्मी देखो देखो बक्रिया जा रही है कितनी प्यारी प्यारी है बक्रिया अरे वाँ हाँ हाँ देखो शिनी कितने अच्छी अच्छी बक्रिया हैं कितने प्यारी प्यारी है बक्रिया अरे वाँ कितने प्यारी प्यारी नडिया भी है अरे हमारा गाउं कितना अच्छा है मम्मा वाँ ममा अरे कितना गहरा है पापा पानी यहां से जल्डी चलो अरे भैसे भी चल रही है यह देखो शुनी बिता यह मके की जाड़ियां है यह तुँबारी मासी के खेट है देखो अरी वा ममी कितना मचाएगा जा हम यहां पर पिकनिक बनाएंगे तो मुझे तो गाओं में ही दहना है हमेशा अरी वा कितने खूपशुरट से थे अरी वा ममी कितना अच्छा है थे रुको रुको जी हमारे खेट आ गया हमारी माक खेट आ गया चलो उतरते हैं हाँ मुनी की ममी चलो उतर जाओ आ गया मैंने रोग दिया अली वा अली वा बलमद आएगा बलमद आएगा मैं खेतों में खेलूंगी बलमद आएगा ये तलो ममी मुन्नी की मम्मी साइकल से उतर जाती है चलो चलते है माजी के पास मम्मी मैं भी आ लिए लुकिये लुकिये मम्मी जी लुकिये मुन्नी की मम्मी इतनी जल्दी क्या है रुको यह मैं भी आता हूँ शुन्नी अपनी पापा के उपर चड़ कर कांधे पर चड़ कर चलने लगती है अले अले चलो चलो अले मुझे बला मदा आला है उपर पापा भोग अच्छा नजारा दिख रहा है मुझे सब मिलकर खेतों में जाने लगते है माजी माजी अले बिटा तुम आ गए बिटा क्या जरुरत थी इतनी दूर से मेरे लिए खाना लाने की मैं अभी आने ही वाली थी काम खतम करकर नहीं माजी आपका लेट हो गया ना इसलिए मैं आगे आपके लिए खाना लेकर चलिए खाली जीए हाँ माजी खाली जीए हम आपके लिए खाना लेकर आए हैं नानी मा नानी मा खाली जीए नानी मा हम इतनी दूर से आपके लिए खाना लेकर आए हैं ओहो तुम इतना कहते हो तो ठीक है दे दो टिफिन बेटा नानी मा टिफिन ले लेती है हाँ बेटा खेतों में खाने का मज़ा ही कुछ और है हाँ मा जी खेतों में खाने का तो मज़ा ही कुछ और है अच्छा माजी मुझे घर में बहुत काम है मुझे तो जाना पड़ेगा मैं चलती हूँ ठीक है आहां अच्छा बेटा जर रुक के मेरे साथ खा लेते नहीं नहीं घर में मैंने खाना बनाया है माजी ती धूपी है जाती हूँ फिर कभी हम आएंगे अच्छा बेटा जा नहीं पपा नहीं ममी मुझे तो यहीं खेतों में ही खेलना है रहना है ममी मुझे यहीं खेलना है नहीं बेटा घर जाके खाना खाना है घर में काम भी है बड़े हम फिर कभी आएंगे खेतों में खेलने के लिए, अभी तो बहुत जल्दी जाना है, हमें काम है, मुनी की अम्मी कसके पकर लो, आप जल्दी जल्दी चलते हैं, बहुत काम पड़े हैं, हाँ ठीक है ठीक है जी होले जी, अजी अरी वाच कितना अच्छा है, किटनी ठंडी ठ सesh NPC जलिए जलिए ज़ली ज्ली जाना हैं है चलो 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 कितने अच्छे रहुज़ा रहु है चलो छलो कितना अच्छी खेत हैं किटना मज़ा रहो है छो छो हाँ जी बहुत खूपसूरत है तुम्हारा गाउं हम फिर से आएंगे खेतों में और पानी में खेलेंगे हाँ पपा खेलेंगे आज की कहानी यहीं खतम होती है आपको हमारी कहानी पसंद आई तो चैनल को लाइक करो सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब